नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग कुछ प्रश्नों का हल करते हैं जो कि विषय वृत्त पे हैं और ये सारे ही प्रश्न परीक्षा के दृष्टिकोण से भी बहुत ही जरूरी हैं। तो चलिए आइए पहला प्रश्न हम यहाँ पे देखें और प्रश्न हमें दिया गया है, केंद्र ओ वाले वृत्त पर बाहर बिंदु T से दो स्पर्श रेखाएं TP और TQ खींची गई हैं। तो आइए पहले हम एक बार इतना काम कर लें कि एक हम वृत्त ले लें और इस पे हम एक बिंदु जो कि इससे बाहर है वहां से दो स्पर्श रेखाएं बना लें। इसके बाद ये कहा गया है कि इस जो वृत्त का केंद्र है वो O है और बाहर वाला जो बिंदु है ये T है और दो स्पर्श रेखाएं हैं TP और TQ। सिद्ध कीजिए कि कोण PTQ, तो PTQ जो कोण है वो कौन सा हो गया, ये। तो इस कोण को मुझे सिद्ध करना है कि ये दो गुना है कोण OPQ के। तो आइए एक बार यहाँ पे कोण OPQ को बना लें। तो OPQ कोण जो है वो ये है। तो प्रश्न के अनुसार अगर इसका मान मैं x मान लूं तो मुझे सिद्ध करना है कि ये जो है वो 2x है। तो चलिए अब हमें ये समझ में आ गया कि हमें क्या सिद्ध करना है। तो सिद्ध करना है कि यदि OPQ आपके पास x है तो कोण PTQ 2x होगा। तो सबसे पहले आइए हम इस बात को समझें कि अगर हम त्रिभुज ओ पी क्यू को देखें तो ये एक कैसा त्रिभुज है? समद्विबाहु त्रिभुज है और उसकी जो दो भुजाएँ हैं ओ पी और ओ क्यू वो आपस में बराबर होंगी। कारण ये है कि ये दोनों ही इस वृत्त की त्रिज्या के बराबर हैं। तो अगर मैं ओ पी को त्रिज्या आर से संकेत कर दूँ तो यहाँ पे ओ क्यू जो है वो भी त्रिज्या के बराबर हो जाएगी और आर हो जाएगी। और इसी वजह से हमारे पास जो ये त्रिभुज ओ पी क्यू है, ये एक सम द्विबाहु त्रिभुज हो गया। अब क्योंकि ये एक सम द्विबाहु त्रिभुज हो गया तो इसलिए यहाँ पे जो हमारे पास ये कोण बन रहे हैं, आधार कोण बन रहे हैं, आधार कोण ओ पी क्यू और आधार कोण ओ क्यू पी, इन दोनों का मान बराबर हो जाएगा। और क्योंकि मैंने ओ पी क्यू को एक्स माना है तो ओ क्यू पी भी एक्स हो जाएगा। तो आइए यहाँ पे इसको भी हम संकेत दे दें, अंकित कर दें कि ये एक्स है। अब हम एक बार बात करते हैं यहाँ पे जो ये चतुर्भुज हमारे पास बन रहा है ओ पी टी क्यू। तो अगर हम चतुर्भुज ओ पी टी क्यू की बात करें तो आप देख सकते हैं कि एक चतुर्भुज के जो भी कोण होते हैं उनका योगफल जो है वो कितना होता है, 360 होता है। तो यहाँ पे मैंने पूरे पूरे कोण के नाम ना लिख करके सिर्फ इन चारों को, क्योंकि ये चारों यहाँ पे जो हैं वो इस चतुर्भुज के कोण हैं और मुझे मालूम है कि चतुर्भुज के जो आंतरिक कोण होते हैं उन सबका ही योगफल 360 होता है। अब यहाँ पे जो हमारे पास ये कोण ओ बन रहा है इसका नाम है पी ओ क्यू। जो कोण P बन रहा है आप अगर उसको देखें तो उसका मान आप यहाँ से देख के बता सकते हैं किसके बराबर हो जाएगा। यहाँ पे इसका पूरे का मान 90 हो जाएगा, क्योंकि त्रिज्या और स्पर्श रेखा के बीच का जो भी हमारे पास कोण बनता है संपाती बिंदु पे वो 90 होता है। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पे जो कोण हमें T दिया गया है तो वो है कोण पी टी क्यू, जिसका मान हमें x के लिए निकालना है या फिर ये कह लें कि x के पदों में निकालना है। और फिर से अगर हम बात करें एंगल Q की, कोण Q की, तो ये फिर से 90 हो जाएगा, क्योंकि हमें मालूम है त्रिज्या और स्पर्श रेखा संपाती बिंदु पे लंब होते हैं और इस प्रकार से इन सबका योगफल 360 हो गया। अब देखिए आपके पास यहाँ पे जो ये पी ओ क्यू कोण आ रहा है, हम इसका मान इस त्रिभुज से निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें मालूम है कि एक त्रिभुज के तीनों ही जो कोण है उनका सम 180 होता है। तो पी ओ क्यू क्या हो जाएगा, 180 में से हम बाकी दोनों जो हमारे पास कोण हैं, उनके योगफल को घटा दें। तो यानी हम इसको लिख सकते हैं, ये हो जाएगा 180 में से अगर हम 2x घटा दें। मैंने क्या किया? मैंने त्रिभुज OPQ में इस वाले कोण का मान निकाला 180 में से ये 2x घटा के। और 90 और 90 फिर से मेरे पास 180 आ गया। जो ये कोण PTQ है, इसका ही मान मुझे निकालना है तो इसको ऐसे ही रहना देते हैं और ये 360 हो गया। अब ऐसा करते हैं कि इस समीकरण में दोनों तरफ़ 360 घटा देते हैं। तो ये देखिए 180 और 180 360 है और 360 घटाएँगे तो ये हट जाएगा। और इसी तरह इस समीकरण में भी हम 360 अगर दाईं तरफ़ घटाएँगे तो ये भी हट जाएगा। और मेरे पास बचेगा कि minus two x plus P T Q का मान शून्य है योगफल का। और अगर हम दोनों तरफ़ टू एक्स ऐड कर दें तो हमारे पास पी टी क्यू का मान कितना हो जाएगा? टू एक्स हो जाएगा, जो कि हमें यहाँ पे सिद्ध करना था, क्योंकि हमने x को क्या माना था? एंगल ओ पी क्यू या फिर कह लें कोण ओ पी क्यू। तो इस तरह से हमने इस बात को यहाँ पे सिद्ध करके दर्शा दिया कि हमारे पास जो यहाँ पे कोण बन रहा था दोनों स्पर्श रेखाओं के बीच, वो दो गुना होगा जो यहाँ पे हमारे पास कोण बन रहा है ओ पी क्यू के। चलिए आइए एक और प्रश्न देखें। एक बिंदु सी पर जो दो वृत्त एक दूसरे को स्पर्श करते हैं तो एक बिंदु सी पर हमारे पास यहाँ पे दिया गया है कि दो वृत्त एक दूसरे को स्पर्श करते हैं। सिद्ध कीजिए कि सी पर उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा, जो कि यहाँ पे दिखाई गई है कि दोनों ही वृत्तों की एक स्पर्श रेखा उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा है, वो पी क्यू उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा की अर्धक है। तो अर्धक होने का माने ये हुआ कि हमारे पास जो ये दो हिस्से बन रहे हैं ऊपर वाली उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा के ओपी और OQ, वो आपस में बराबर हैं। तो हमें क्या सिद्ध करना है? हमें ये सिद्ध करना है कि OP और OQ का मान जो है वो बराबर है। अब आइए हम एक बार यहाँ पे देखें कि हमारे पास हम ये कैसे सिद्ध कर सकते हैं। आप ये देख रहे हैं कि ओ सी जो है वो OP के बराबर होगी, क्योंकि अगर हम ये कह लें कि हम इस वाले वृत्त को देख रहे हैं जिसका केंद्र ए है, तो उस पे ओ बिंदु से दो रेखाएँ बनाई गई और दोनों स्पर्श रेखा अगर हम एक बाहर की बिंदु से बनाते हैं तो वो बराबर होती है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया कि OC और OP जो है वो बराबर हैं, क्योंकि वो दोनों ही स्पर्श रेखाएँ हैं वृत्त ए पे, जो कि एक बाहर के बिंदु से बनाई गई। आप ये भी देख सकते हैं कि जो OC है वो OQ के भी बराबर होगी, और कारण यही है कि अगर हम बाहर का बिंदु O लें तो OC और OQ जो है वो दो स्पर्श रेखाएँ हैं जो एक बाहर के बिंदु से बनाई गई हैं, इस बार वृत्त जिसका केंद्र B है।
अब अगर हम यहाँ से अपने पहले जो कथन है उस पर ध्यान दें और दूसरे कथन को ध्यान दें तो हम क्या कह रहे हैं कि OC OP के भी बराबर है और OC OQ के भी बराबर है, जिससे हमें पता चल गया कि OP और OQ आपस में बराबर है, जिससे हम ये कह सकते हैं कि O P Q का मध्य बिंदु है। और अगर हम ये कहें कि O P Q का मध्य बिंदु है तो इसका आशय ये भी हुआ कि OC अर्धक है PQ का। तो हमारे पास OC अर्धक हो गया किसका? PQ का। तो इस तरह से हमने यहाँ पे सिद्धिकरण कर लिया। चलिए आइए दूसरा प्रश्न देखें। सिद्ध कीजिए कि बाहरी बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाई बराबर होती है। तो ये एक जो है विशेषता हमने पढ़ी थी और यहाँ पे हमसे ये कहा जा रहा है कि आप इस बात को सिद्ध करिए कि अगर हम एक वृत्त पे बाहर के किसी बिंदु से दो स्पर्श रेखाएँ बनाते हैं तो इन स्पर्श रेखाओं की जो लंबाई है वो बराबर होती है। तो हमें क्या सिद्ध करना है? तो यहाँ सिद्ध करना है कि पी ए और पी बी की लंबाई जो है वो बराबर है। तो चलिए आइए इसकी सिद्धिकरण के लिए यहाँ पे एक रचना कर लें और इस वृत्त के केंद्र से ए और बी पे दो त्रिज्या बना लेते हैं और साथ ही ए ओ और पी को यहाँ पे जोड़ लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमें यहाँ पे दो समकोण त्रिभुज मिल गए और दो समकोण त्रिभुज कौन कौन से हैं? एक है ओ ए पी और दूसरा हमारे पास समकोण त्रिभुज हो गया ओ बी पी और इनके समकोण हमें कहाँ मिल रहे हैं? जहाँ पे हमारी त्रिज्या और स्पर्श रेखा आपस में संपाती हो रही है। और अब अगर हम किसी प्रकार से ये सिद्ध कर दें कि ये जो त्रिभुज ये सर्वांग सम त्रिभुज हैं तो हम ये कह सकते हैं सर्व सर्वांग समता का प्रयोग करके कि ये जो दो हमारे पास हिस्से हैं, इन दोनों त्रिभुज के वो भी बराबर हो जाएँगे सीपीसीटी से। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि क्या हम ऐसा यहाँ पे सिद्ध कर पाएँगे। तो सबसे पहले हम ये बात कह दें कि हमारे पास जो OA है वो OB के बराबर होगी। और इसका कारण आप बताइए कि ये दोनों ही वृत्त की त्रिज्या हैं और हमें पता है कि एक वृत्त की जो भी त्रिज्या है वो हमेशा ही लंबाई में बराबर रहती है। इसके बाद आप ये भी देख सकते हैं कि जो हमारे पास ये रेखा OP है, ये उभयनिष्ठ है। पहले हमने कहा ओ बी और ओ ए ओ ए और ओ बी बराबर है और अब हम कह रहे हैं कि ओ बी जो है वो उभयनिष्ठ है। तो उभयनिष्ठ भी है और दोनों ही समकोणों में यहाँ पे हमें दिख भी रही है। तो एक ऐसा भाग दोनों त्रिभुजों का जो कि हमारे पास उभयनिष्ठ है वो हो जाएगा ओपी। और आप यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि कोण ओ ए पी और कोण ओ बी पी जो हैं वो आपस में बराबर हैं और दोनों ही समकोण हैं। तो क्योंकि हमें मालूम है कि त्रिज्या और स्पर्श रेखा, त्रिज्या और स्पर्श रेखा संपाती बिंदु पर लंब होते हैं। संपाती बिंदु पर लंब होते हैं। तो आपको ये बात पता थी और हमने यहाँ पे इसका प्रयोग कर लिया। और अब हम ये कह सकते हैं कि आर एच एस सर्वांग सम त्रिभुज हो गए ओ ए पी और O B P R H S सर्वांग समता का प्रयोग करके। और दोनों सर्वांग सम त्रिभुज की अगर हम करस्पॉन्डिंग साइड्स देखें तो वो हो जाएँगी पी ए और पी बी, तो ये भी बराबर होंगी। और रीजन क्या है कि ये जो हैं वो सी पी सी टी से बराबर हो गए, क्योंकि ये दोनों त्रिभुज हमने अभी यहाँ पे कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिए। तो इस तरह से हमने यहाँ पे कॉन्ग्रुएंसी का इस्तेमाल करके सर्वांग समता का प्रयोग करके दो त्रिभुज को पहले कॉन्ग्रुएंट प्रूफ किया और फिर उनके कॉन्ग्रुएंट पार्ट्स को हमने कह दिया कि वो बराबर होंगे। चलिए आइए एक और प्रश्न देख लेते हैं। एक वृत्त त्रिभुज एबीसी में अंकित है। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि एक वृत्त जो है वो त्रिभुज में अंकित है। तो पहले मैं एक ऐसा करूँ कि एक वृत्त बना लूँ और फिर मैं ये बना लूँ कि ये जो वृत्त है वो एक त्रिभुज में अंकित है। तो इसको ऐसे बना लेते हैं कुछ इस प्रकार से। यदि बीसी का मान आठ है तो पहले मुझे नाम भी लिखने पड़ेंगे इनके। और यहाँ पे ये कहा गया है कि बीसी का मान जो है वो आठ है, एबी का जो मान है वो दस है और एसी का मान भी आपको बारह बता दिया गया। बी एल सी एम और ए एन का मान ज्ञात कीजिए। तो बी एल सी एम और ए एन का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे हमें कुछ इस तरीके से प्रश्न दिया गया है। तो यहाँ पे जो हमें बात बताई गई है वो ये कि हमारे पास जो ये त्रिभुज है इसकी तीनों ही भुजाओं की जो लंबाई है वो दे दी गई और हमसे पूछा गया है कि यहाँ पे ये तीनों जो रेखाएँ हैं बी एल सी एम और ए एन, इनकी लंबाई क्या होगी। तो सबसे पहले आइए हम यहाँ पे अपने जो स्पर्श रेखा है उसका जो कॉन्सेप्ट है वो इस्तेमाल करके कुछ बातें यहाँ पे समझें। तो सबसे पहले हम ये कह सकते हैं कि जो भी हमारे पास बी एल की लंबाई होगी वो बी एन की लंबाई होगी।
क्योंकि अगर हम बी को एक बाहरी बिंदु मान लें तो यहाँ से दो स्पर्श रेखाएँ बन रही हैं और इसी कारणवश CL और CM भी बराबर हो जाएँगे, क्योंकि C एक बाहरी बिंदु है और दो स्पर्श रेखाएँ, और फिर AN और AM भी बराबर हो जाएँगे, क्योंकि A एक बाहरी बिंदु है और N और M पे वो दो स्पर्श रेखाएँ बना रहा है। अब आपको ये बताया गया है कि BC का जो मान है वो आठ सेंटीमीटर है और अगर आप यहाँ पे फिगर से देखें तो BC जो है वो क्या है, BL प्लस LC है। तो BL प्लस LC का मान आपको आठ सेंटीमीटर दे दिया गया। इसी प्रकार अगर आप AB का मान देखें तो AB का मान आपको 10 सेंटीमीटर दिया गया है और जो कि अगर आप चित्र से देखें तो हो जाएगा AN और NB का मान, और ये आपको 10 सेंटीमीटर दे दिया गया। इसके बाद आप अगर तीसरे मान की ओर आ जाएँ तो आपको दिया गया है कि AC का मान 12 सेंटीमीटर है और यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि AM और MC का मान 12 सेंटीमीटर है। अब क्योंकि हमारे पास ये दिया गया था कि CL और CM बराबर है और हमसे माना गया है मांग CM का, तो जहाँ पर भी हमें CL मिल रहा है उसको हम CM कर देते हैं। तो BL और यहाँ पे हम इसे CM को आठ लिख लेते हैं। यहाँ पे आप AN को AN ही रहने दीजिए, मगर NB की जगह हम क्या कर देंगे, BL, और इसका मान हमें 10 दिया गया है। और इसी प्रकार से अगर आप इसमें थोड़ा सा बदलाव ले आए तो क्योंकि प्रश्न में हमसे AN पूछा गया है तो हम AM की जगह AN लिख देते हैं और यहाँ पे ये तो CM है ही और ये हमारे पास 12 हो गया। तो इससे हमें फायदा ये हुआ कि हमें जो भी यहाँ पे चाहिए था प्रश्न में जिनकी भी मान पूछे गए थे उनके ही पदों में हमें यहाँ पे तीन समीकरण मिल गए। अब आप एक बार ये देखिए कि अगर हम इन तीनों समीकरणों को नाम दे दें एक, दो और तीन, और इन तीनों का ही हम एक बार योगफल ले लें तो देखिए क्या मिलेगा। तो एक प्लस दो प्लस अगर हम तीन कर दें तो हमें मिल जाएगा बी एल दो बार आ रहा है, फिर हमारे पास सी एम भी दो बार आ रहा है, और फिर आप ये देख सकते हैं कि ए एन भी दो बार आ रहा है। और अगर हम दाईं तरफ वाली जो ये यहाँ पे संख्याएँ लिखी हैं इनका अगर योगफल करेंगे तो 12 और 18 जो कि 30 हो जाएगा। तो इस प्रकार हमें बी एल, सी एम और ए एन का मान मिल सकता है अगर हम पूरे ही समीकरण में दो से भाग दे दें, और जो कि हमारे पास 15 आ जाएगा। तो देखिए इसको हमने चौथा समीकरण कह लिया। और अब हम क्या करें, अगर हम चौथे समीकरण में से पहला समीकरण घटा देंगे तो हमारे पास देखिए क्या आएगा, बी एल सी एम और ए एन का मान था पंद्रह और इसमें से हमने पहला समीकरण घटा दिया, यानी B L plus C M बराबर आठ को हमें घटा देना है। तो अगर हम इस तरह से घटाएँगे तो बी एल और बी एल हट गया, सी एम और सी एम हट गया, हमारे पास ए एन का मान कितना आ गया, सात आ गया। और अगर आप ए एन का मान जो कि आपने सात सेंटीमीटर निकाला, इसको हम दूसरे में कर दें, मतलब जो दूसरा हमारे पास समीकरण है, अगर हम उसमें इसको रख दें तो देखिए क्या हो जाएगा, सात प्लस बी एल बराबर दस। अगर हम दोनों तरफ सात घटा दें तो बी एल का मान तीन सेंटीमीटर आ जाएगा। ये भी तीन सेंटीमीटर था। और उसके बाद अगर हम ए एन का मान सात सेंटीमीटर किसमें रख दें, तीसरे समीकरण में रख दें, तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास सात प्लस सी एम बराबर बारह आ जाएगा। इस समीकरण में अगर हम दोनों तरफ सात घटा दें तो सी एम बारह में से सात गया पांच। तो इस प्रकार जो हमसे प्रश्न में तीन पद पूछे गए थे, या कह लें कि तीन लंबाइयां पूछी गई थी, वो हमने यहाँ पे निकाल ली, सात, तीन और पांच। मुझे आशा है मैंने इस वीडियो में आपको जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।